Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 by Truth always exposes darkness. तो कैसे सब लोग? I hope everyone is fine and you are taking good care of your health. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक है वो है आपकी ज़िंदगी में इस फुल मून के बाद आपके पार्टनर के साथ आपका रिश्ता किस तरह से बदल सकता है। सो फुल मून है ऑन सिक्स जनवरी 2023। इसके बाद जो आने वाला समय है उसमें क्या सिग्निफिकेंट चेंजेस आप अपने पार्टनर के फीलिंग के अंदर नोटिस कर सकते हैं। सो टाइमलेस है, कलेक्टिव है for all zodiac signs and it is a general prediction. ठीक है, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, INSTAGRAM में फॉलो करें, INSTAGRAM का जो आईडी है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ रहेगा। You can also subscribe my another channel. Last में हम डाइस प्रेडिक्शन करेंगे। इस बार का जो फुल मून है, ठीक है, वो इस तरह से है, that is the wolf full moon, जहाँ पे वुल्फ जो होते हैं काफ़ी स्ट्रॉन्ग एनिमल्स आप जानते हो। सो वुल्फ हमेशा गहराई में, मतलब अपने आप को समझने, समझना, ठीक है, अपने आप को और अच्छा से परखना, इस तरह का ही कुछ स्पिरिचुअल माना जाता है। ठीक है, स्पिरिचुअल मीनिंग उसी तरह से है। नाउ ये जो वुल्फ होते हैं ये ऑफ कोर्स सर्दी के समय पे उनको पता नहीं क्यों ऐसे शिकार कम मिलते हैं, तो वो जहाँ जहाँ पे भी आ, लोग रहते हैं, ठीक है, उसके आसपास चले जाते हैं, बहुत ज़ोर से चिल्लाते हैं ताकि उनको कुछ खाना वाना कोई दे या मिले रात के समय पे। सो, उसी से it's a like this thing कि वुल्फ फुल मून आया है। ठीक है, so let's see, let's find out guys. So universe spirit guides and angels please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके ज़िंदगी में किस हद तक उनके पार्टनर के साथ क्या रिलेशनशिप का कोई बदलाव हो सकता है, उनके पार्टनर के अंदर कोई चेंजेस आ सकते हैं, क्या उनका एक्शन हो सकता है after the full moon. Hmm, just give me some time then I will speak. थोड़ा वक्त दे दीजिए गाइस। जब ये इंसान, कुछ लोगों के लिए जब ये इंसान आपको छोड़ के चले गए ना, आपको जैसे ना जोर का झटका एकदम धीरे से लगा था, टोटली इट वाज शॉकिंग, क्योंकि आपने एक्सपेक्टेशन नहीं किया था। ठीक है, और इनका रवैया देख के कोई ऐसे भी नहीं कह सकता था कि आपके ऊपर ये फुल्ली हंड्रेड परसेंट डेडिकेटेड नहीं है। कोई भी, शायद आपने इनको अपने दोस्तों से मिलाया, अपने परिवार वालों से मिलाया, लेकिन किसी के मन में भी एक बूंद शक नहीं था कि ये इंसान ऐसे निकलेंगे। ठीक है, so they left you in pain, cold. ठीक है, जिस तरह से सर्दी में लोगों को छोड़ दो ऐसे ही गर्म कपड़े के बिना, किस तरह का हालत होगा उनका। ठीक है, उसी तरह से उन्होंने आपको छोड़ा था।
और मुझे ये भी दिख रहा है कि ये इंसान जो है अपने आप को हमेशा ही गार्डेड रखते हैं। जिस तरह से सिक्योरिटी गार्ड्स, जिस तरह से सिक्योरिटी डिपार्टमेंट, जिस तरह से हमारे देश के जो सैनिक है वो हमारे रक्षा के लिए किस तरह से जो बॉर्डर्स है उसमें खड़े रहते हैं, चाहे वो धूप हो, चाहे वो बारिश हो, चाहे वो गर्मी हो, किसी भी हालत में, कोई भी टेम्परेचर में, ये अपने आप को हमारे देश के सुरक्षा के लिए हमेशा खड़े रहते हैं, राइट। सो ये इंसान अपने ही, ठीक है, फीलिंग्स को छुपाने के लिए हमेशा ही फीलिंग्स को छुपाते आए हैं, पूरी तरह से खुल के एक्सप्लेन नहीं किया है, लेकिन ऐसा भी आपको नहीं लगा है कि ये इंसान आप में इंटरेस्टेड नहीं है। काफ़ी मिस्टीरियस किस्म के इंसान है, ठीक है, जो जिसका मतलब रहस्य है, अगर आपको जानना है तो आपको बहुत सालों तक इनके साथ रहना पड़ेगा। सो, मुझे यहाँ पे ये महसूस हो रहा है कि ये इंसान, ठीक है, देख लेते हैं कि after the full moon can there be any changes, इनके बर्ताव में क्या परिवर्तन आएगा। ये सुनते बहुत ज़्यादा है, लिसनर बहुत ज़्यादा है। वॉल्टर डेला मेयर जो थे, ठीक है, उनका एक पोएम था द लिसनर्स, और अभी तक मुझे वो याद है कि लिसनर्स घटना मतलब जो स्टोरी था उसमें ये था कि एक सैनिक आते हैं अपने घोड़े में और उनको दिखता है एक रेस्टिंग प्लेस, एक घर जो पुराना है, लेकिन वो ऐसे नॉक करते हैं और अंदर से कोई आवाज़ नहीं आता है। लेकिन लिसनिंग मतलब आपको पता है क्या है, हियरिंग नहीं है, लिसनिंग मतलब समझना, रिस्पॉन्ड करना उसके हिसाब से। उनको ऐसा लगा था कि घर में कोई तो है, चाहे वो स्पिरिट हो, चाहे वो कोई तो है जो सुन रहा था, लेकिन कोई रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा था। इसी तरह से मुझे यहाँ पे दिख रहा है ये इंसान बहुत ही ज़्यादा शातिर दिमाग के हैं, ठीक है, ये लोगों की बात इतना ध्यान से सुनते हैं, ए टू जेड ये नोटिस करेंगे, ठीक है। जैसे हम लोग लोग दूसरों के बात सुनते हैं, कभी कभी क्या होता है ना, हमें दो तीन वर्ड्स तो आधा तो कम्युनिकेशन के दौरान समझ में नहीं आता है, या हो सकता है हम दोबारा उसको पूछते नहीं हैं, या हमें लगता है कि नहीं नहीं आ, शायद हमने गलत ही सुन लिया है ये, लेकिन बहुत ही अच्छे से सुन लेते हैं। आपने अगर हर एक वर्ड इनसे कहा है तो आज तक उनको अभी याद, अभी तक उनको याद है, भूले नहीं है ये, ठीक है। पता नहीं मुझे इतना फैंस क्यों दिखाई दे रहा है, fans, F A N S, घर में जो फ़ैन होते हैं, अभी फ़ैन फॉलोइंग नहीं है, फ़ैन मतलब ये इंसान अपनी ज़िंदगी में रिलीफ मतलब स्वस्थ होना चाहते हैं, उनको छुटकारा चाहिए किसी एक गंदे रिलेशनशिप से, नेस्टी रिलेशनशिप से, इसलिए वो शायद आपको याद कर रहे हैं ताकि आप उनको जाके रिलीफ कर दो। अ पेयर ऑफ इयररिंग्स, शायद उन्होंने आपको, अगर आप फीमेल है तो उन्होंने आपको कुछ इयररिंग्स दिया था, मैं नहीं बोल रही हूँ कि गोल्ड का ही दिया होगा। सो दिया था शायद आपके पास अभी भी है, लेकिन आप कभी कभी इतना ज़्यादा भड़क जाते हो, आपको लगता है कि वापस दे के आए, मुझे कुछ नहीं चाहिए इनका, ठीक है। तो ये इंसान जो है, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है, अच्छा यहाँ पे मुझे कुछ दिखाई दे रहा है, okay alright. So I find the spiral thing going on, मतलब ये ट्विस्ट और टर्न करते हैं, मतलब इनके एक्शंस जो है ना बहुत ज़्यादा twisting and turning. So after this full moon मुझे दिख रहा है जैसे आपके सपने उनको बहुत ज़्यादा जैसे भगाते हैं, ठीक है, जैसे उनको सपने में दिखता है कि आप उनको एक हथियार लेके उनके पीछे दौड़ रहे हो और वो बहुत ज़्यादा डर जाते हैं, क्योंकि गलती तो उन्होंने किया है ना, तो मिस्टेक तो उन्होंने किया है, तो अगर गलती किया है तो माफ़ी तो उनको ही मांगना है, as simple as that. But ये इंसान बहुत ज़्यादा self esteem, self you can say that, इतना ज़्यादा अपने आप के ऊपर, मतलब ये आज तक शायद किसी से भी अपोलॉजी नहीं मांगे हैं, अपने बॉस से भी नहीं मांगे होंगे। They're so much arrogant and they are so much rude and shrewd mentality they do have. Okay. Scorpio बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, Scorpio, Cancer, Pisces, very strong Scorpio. ये अपना जो घमंड है, देखिए, लोगों को दिखा देते हैं, लोग इससे भड़क जाते हैं, बट ये उसमें ही अपने आप को सुप्रीम फील करते हैं। आफ्टर द फुल मून देख लेते हैं और क्या चेंजेस हो सकता है। इनका गर्व जो है ना फालतू के चीज़ों के ऊपर हो है और एक दिन ये ही लेके उनको डूबेंगे। ये देखो, कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पे ये फील हो रहा है they want to come back in your life, but कौन सा मुंह लेके आएंगे। और अगर आप कोई एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप में हो तो ये सोच रहे हैं कि किस तरह से आपको कुछ कंफर्मेशन दे या एश्योरेंस दे, ये और समय मांगना चाहते हैं आपसे before coming into the final decision. Full and final decision आने से पहले वो आपसे कुछ कहना चाहेंगे उनके पास्ट के बारे में, और पता नहीं उसमें कितना सत्य होगा, उसमें कितना असत्य होगा, I don't know, but they will share with you, ठीक है। और ये आपको हग करना चाहते हैं, देखो they want to hug you. And यहाँ पे मुझे कुछ चिलीज, ग्रीन चिलीज यहाँ पे दिखाई दे रहा है, एनीवे चिलीज दिखाई दे रहा है, तो मसाला वाला। So they do feel that you are very hot, you are very sensual, ठीक है। एंड आपकी बॉडी को या आपको टच करते ही उनको बहुत ज़्यादा मतलब इस तरह से जैसे होता है ना मैग्नेटिक वाइब्स, वाइब्रेशन फील होता है।
They very much fascinated, ठीक है, about your body, about your eyes, आपके लिप्स, और ये ठान ले चुके हैं कि शादी का बात तो देखो दूर का है, लेकिन वो आपको किसी का भी होने नहीं देंगे। But still they feel that you are less as compare to them. But अभी भी ये फीलिंग्स उनका है, भेदभाव उनका अभी भी है कि आप इनसे कम हो, हैसियत में हो सकता है, maybe in any other terms में भी रोजगार के हिसाब से हो सकता है। बट शायद आप बोलोगे कि ऐसे भी सोचते हैं मेरे पर्सन, मुझे तो पता ही नहीं था। उनके अंदर ये सब कुछ चीज़ चलता है। इवन ये आप, आप विश्वास नहीं करोगे, ये अपने फ्रेंड्स को भी, उस फ्रेंड्स को अपने ज़िंदगी में अलाउ करते हैं जो अच्छे खासे पोजीशन में काम कर रहे हैं, रेस्पेक्टेड है, ऑनरेबल है सोसाइटी में। इवन सोसाइटी के लोगों से भी ये मिक्स होते हैं ना, उनकी जो स्टेटस है उसको देखकर मिक्स होते हैं। सो, मुझे यहाँ पे ये फील ज़रूर होता है कि दे एक्चुअली ना love not only your, you can say maybe, वो ऐसा मानते हैं कि जब तक आप उनके इक्वल नहीं बनते तब तक मुश्किल है उनको अपने ज़िंदगी में अपनाना, ठीक है। और बहुत ज़्यादा नौटंकीबाज है, they are very much dramatic, over dramatic. कुछ भी बोलो, ज़ोर ज़ोर से चिल्लाना या हंसी मजाक उड़ाना जो आपको इंसल्टिंग लगे। हम्म दे आर एक्चुअली मतलब उनके माइंड जो है ना स्कैटर्ड they are, जिस तरह से फैल जाना, ठीक है, अदरक जैसे फैल जाता है कहीं ना कहीं से, उसी तरह से ये ना फैल जाते हैं। मतलब इनके दिमाग जो है ना एक जगह पे बैठता ही नहीं है, they are very much like that. फिर वो आपको बोलेंगे कि कैसे मैं आपको फाइनल कंफर्मेशन दूँ, मुझे थोड़ा सा और समय दे दो, ठीक है। एंड यहाँ पे द फूल का एनर्जी है, ये इंसान चाहते हैं आपके साथ थोड़ा एक्सप्लोर करे, थोड़ा एंजॉय करे, थोड़ा टाइम रिक्रिएशन के लिए रखे। फिर ये बोलेंगे अरे अभी क्या है, अभी तो हम थोड़ा सा एंजॉय करते हैं, फिर हम बाद में सोचेंगे, ठीक है। देखो यहाँ पे मुझे विशाखा नक्षत्र यहाँ पे बहुत ही खास दिख रहा है, स्कॉर्पियो एंड विशाखा नक्षत्र। एंड यस, अगर उन्होंने कई जगह पे अचीवमेंट किया है, उनका हाई रैंक भी हुआ है, तो इतना आपको जताएंगे जैसे आप उनके सामने कुछ भी नहीं हो। तो देखते हैं after the full moon what kind of decision they make in their life for you. उनके चीक्स में कुछ स्पॉट्स हो सकते हैं, उनके आंखों के एकदम कॉर्नर पे या चेस्ट पे टैटूज हो सकता है, बैक साइड पे या लेफ्ट या राइट हैंड पे।
ओके, उनको ना चॉकलेट ब्राउनीज बहुत पसंद होगा, या आपको देखो मुझे अभी तक जो यहाँ पे नज़र में आ रहा है वो है the relationship is still now very fragile. कभी भी ये नाजुक है, कभी भी ये टूट सकता है, ठीक है, नाजुक है तो टूट सकता है। तो मुझे दिख रहा है कि आफ्टर द फुल मून, ठीक है, थोड़ा सा सेंसिटिव इश्यूज के ऊपर अगर आप उनके ऊपर इल्ज़ाम दे देते हो या बात चलाते हो तो ये रिएक्ट कर सकते हैं। इट्स बेटर टू स्टॉप, ठीक है। अभी आप इनके साथ बातचीत ना किया करें तो बेटर है। After the full moon let them take the decision, ठीक है, क्योंकि मुझे यहाँ पे दिख रहा है अभी भी आप दोनों में कुछ नाजुक दौर से आप लोग जा रहे हो। अच्छा, और मैं कुछ हिंट्स दे देती हूँ ताकि आपको पता चले। कुंभ राशि इंपॉर्टेंट है and Pisces is very important. They love non vegetarian food कुछ लोगों के लिए मुझे दिख रहा है। इनको हर एक रेस्टोरेंट्स ट्राई करना, उनका खाना पसंद है इनको। दूसरा चीज़ है कि काफ़ी गुस्सा है आपके ऊपर, क्योंकि वो चाहते हैं कि आप इनके तरफ फोकस करो, अटेंशन दो। आप नहीं कर रहे हो बोल के इनको और प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, ठीक है। ये ऐसा सोच रहे हैं कि अगर ये लड़के हैं तो, तो ये ऐसे ही सोच रहे हैं मैं क्यों जाऊँ। इनका डिवाइन मैस्कुलिन साइड जो है काफ़ी ज़्यादा इनको परमिट नहीं कर रहा है कि आपके तरफ ये खुद जाए। ये अपने आप को रोकने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो रेजिस्ट नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि आपकी जो एनर्जी है उनको अपने और आकर्षित कर रहा है। एंड इन फ्यूचर ऑल्सो ये ऐसा ही होगा। हम्म, ये बहुत आराम फरमाइश, इनको लगता है इन, इन्होंने दुनिया में बहुत कुछ पा लिया है, तो they are like you know what, मैं आपको क्या बताऊँ कि ये इंसान जो है ना बहुत ज़्यादा ज़िद्दी किस्म का, और इनको लगता है कि दुनिया में श्रेष्ठ जानकारी इन्हीं के पास है और किसी के पास नहीं है। एंड दैट्स वाई जब तक इनके ईगो लेवल का थोड़ा सा, और specially on full moon day आप देखोगे इनके मूड्स, इनके टेम्परामेंट्स काफ़ी बदल जाएँगे। तो it's better not to speak on sensitive topics, ठीक है। इवन अगर आपने उनके फैमिली के बारे में भी कुछ कहा या उनके पर्सनल लाइफ या पास्ट लाइफ के बारे में कुछ कहा तो शायद ये झगड़ पड़ेंगे, मुझे दिख रहा है यहाँ पे। हम्म, सो यू शुड नॉट, ठीक है, यू शुड नॉट. अगर आप कांटेक्ट में हैं तो आप इस बात को ना करें, और अगर आप नो रिलेशनशिप स्टेटस में हैं, नो कांटेक्ट में हैं, तो ये मुझे दिख रहा है कि अटेम्प्ट ये करेंगे आपके साथ बात करने का, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि ये आपको कोई फाइनल प्रपोजल या कुछ देंगे, क्योंकि अभी तक मुझे दिख रहा है आप दोनों ही इनफैक्ट नाजुक दौर से गुजर रहे हो, जहाँ पे रिलेशनशिप में कोई मुझे फाइन मतलब एकदम स्ट्रांग बॉन्डिंग नहीं दिख रहा है। ठीक है, सो देख लेते हैं with the dices. Just a second guys. So मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि जिस तरह से भोग, लालसा, कामना, वासना किसी इंसान के बहुत ज़्यादा मतलब वीक फैक्टर है, वीक पॉइंट है। स्पिरिचुअलिटी में सब कुछ चीज़ का मतलब कोई अस्तित्व है ही नहीं। हाँ, हम फिजिकल बॉडी में हैं तो हमारे कुछ नीड्स है, हमारे कुछ चाहत है। ये इंसान बहुत ही ज़्यादा, जिस तरह से मैंने आपको बताया कि आ, हमेशा ही आराम में रहना, ठीक है, अच्छा dressing sense, costumes, perfumes use करना, ये हमेशा उस लग्जरी के पीछे ही भागते हैं। और उनके लिए कोई भी लड़का या लड़की हो, जो भी gender wise, so they actually had lots of relation before you. So अगर आप इनके ऊपर प्रेशर दे दो तो ये आपको बोल सकते हैं कि अभी ये तो कुछ सोच नहीं रहे हैं, आगे का ये सोचेंगे। और दूसरा चीज़ है कि मुझे यहाँ पे दिख रहा है अगर आप बोलोगे भी ना तो आपके स्टेटमेंट में ये फुल स्टॉप लगा देंगे, ठीक है, आपको कुछ बोलने ही देने नहीं देंगे, पहली बात तो है। फिर आपको टेम्पटेशन देंगे, प्रोवोक करेंगे कि आप उनके साथ आके मिलो, थोड़ा टाइम स्पेंड करो, और फिर आप भूल जाओगे, ठीक है, जो एक्चुअल बात करना था उनके साथ आप भूल जाओगे। So I don't find you can say यहाँ पे सेक्सुअल कनेक्शन, यहाँ पे एक डेविलिश एनर्जी बहुत ज़्यादा काम कर रहा है जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है। सो गिव इट टाइम, ठीक है, लेट मी सी। और देखो जो मैंने आपको बताया था फिफ्टीन नंबर जो डेविल का कार्ड है सिक्स में आता है, सिक्स शुक्र भी है। शुक्र, शुक्राचार्य कौन थे? जो दानव थे, जो डेमंस थे, उनके गुरुजी थे शुक्राचार्य देव, ठीक है। शुक्राचार्य देव जी मतलब देवो देवता के गुरु नहीं थे, ठीक है। देवता के जो गुरु थे वो थे बृहस्पति, जुपिटर। सो यहाँ पे sexual connections are quite intense. So यहाँ पे ऑफ कोर्स आपको थोड़ा सा सावधान रहने चाहिए। अगर वो आपको कोई प्रोवोकेशन करते हैं इस दौरान, देखो हमारा काम है आपको अलर्ट करना, आपका काम है उसको फॉलो करना या नहीं करना, ठीक है, that is up to you. Tarot does not give you. और यहाँ पे कैंडल वैक्स प्रेडिक्शन है, ये तो और भी स्ट्रॉन्ग प्रेडिक्शंस होते हैं, तो कहीं ना कहीं पे आपको नहीं बोला जा रहा है कि आप उसी को फॉलो करो but it is up to you ठीक है? सो मुझे यहाँ पे देखो six of course Shukracharya six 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 is a number for Venus so Venus is always a planet of love happiness and also sex also ठीक है? हो सकता है कि आपको प्यार करते लेकिन फाइनली वो आपको क्या बोलेंगे? वो अभी तक कोई कंफर्मेशन मैं नहीं बोल सकती। मे बी वो बोलेंगे भी और सिक्स के डेट पे ही है। ठीक है सिक्स जनवरी ही हो रहा है full moon so more fluctuations will be there so you have to keep yourself very strong. So thank you so much for being in my channel. I hope you like it and if you like, please do share, subscribe and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness and will expose darkness. Thank you guys and love you a lot and take care. Thank you.